हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study twenty six पे। और आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे B A second semester में जो भी बच्चे हैं उन्होंने इतिहास पेपर को लिया है ना, तो उनको unit- four में जो है ना मेन टॉपिक जो पढ़ने हैं उसी का डिस्कस करेंगे, यानी कि उस टॉपिक को पूरा का पूरा पढ़ने का प्रयास करेंगे आज के वीडियो में। तो देखिए unit- four में आप देखिएगा, जब सिलेबस को देखिएगा तो उसमें आपको देखना है इस्लाम धर्म को देखना है, ईसाई धर्म को देखना है, barbar aakraman के बारे में पढ़ना है, और उसके बाद एक आपको पढ़ना होता है उसमें अरब कंट्रीब्यूशन, यानी कि अरब कंट्री के लोगों के द्वारा जो भी चिकित्सा है, चित्रकला है, या फिर कोई भी क्षेत्र में जो उनका कंट्रीब्यूशन हुआ, साहित्य में हुआ, तो उनको देखना होगा, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको इस यूनिट के अंतर्गत पढ़नी होती है। तो आज के वीडियो में हम लोग इसी यूनिट को खत्म करने का प्रयास करेंगे। इसमें जो भी महत्वपूर्ण चीजें आपको बताएंगे, अंडरलाइन करेंगे, उसको आप जरूर याद कीजिएगा, क्योंकि वहां से क्वेश्चन बना होगा या बनने की संभावनाएं ज्यादा रहेगी, उसको हम बताते हुए चलेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना चीजों को इधर उधर किए हम लोग शुरू करते हैं बातों को, ठीक है। तो पहले देखिए इस्लाम धर्म को बाद में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए दोनों का टाइम पीरियड जब देखिएगा ना तो उस हिसाब से आपको चीजों को आगे बढ़ाना होगा। तो पहले ईसाई धर्म आता है, फिर इस्लाम आता है। यानी कि देखिए आप देखना चाहें तो आप देखिएगा हिंदू धर्म सबसे पुराना है, उसके बाद ईसाई धर्म, फिर बाद में इस्लाम धर्म का उदय हुआ, फिर सिख धर्म का हुआ, ऐसे करके अन्य धर्मों का उदय हुआ है, ठीक है। तो इसी कड़ी में ईसाई धर्म को हम लोग पहले देखने का प्रयास करते हैं। तो देखिए ईसाई धर्म जो है ये आप जानते हैं जैसे हिंदू धर्म होता है उसी तरह ईसाई धर्म है, ठीक है। इसको मानने वाले ईसाई लोग कहलाते हैं, ठीक है, ईसाई धर्म को मानने वाले। तो इसके जो प्रवर्तक हैं, यानी कि इसको स्टेब्लिश करने वाले लोग हैं, तो उनका क्या नाम था? ईसा मसीह था, ठीक है। उनका नाम ईसा मसीह था, जिनका जन्म एक यहूदी परिवार में हुआ था, यानी ईसा मसीह का जन्म एक यहूदी परिवार में हुआ था, ठीक है। ईसा मसीह का जन्म कब हुआ इसके बारे में कोई जो है ना एक तरह से ऑथेंटिक जानकारी नहीं है। इसमें विद्वानों का मानना है कि फर्स्ट सेंचुरी में इनका जन्म हुआ था। कुछ बोलते हैं कि फर्स्ट ईस्वी में कुछ, यानी कि पच्चीस दिसंबर को उनका जन्म हुआ था। तो मतलब कि इसमें देखिए कंट्राडिक्शन है कि इनका जन्म कब हुआ। तो सीधा आपको ये ध्यान में रखना है कि ईसाई जो धर्म के प्रवर्तक हैं ईसा मसीह, इनका जन्म जो है ईसवीं शताब्दी में हुआ था। और कब हुआ था? प्रथम ईस्वी शताब्दी में पच्चीस दिसंबर को माना जाता है। इसीलिए देखिए बड़ा दिन का छुट्टी मनाया जाता है पच्चीस दिसंबर से, जो चलता है आपको पता होगा। अब देखिए इससे रिलेटेड एक और बात ध्यान में रखिएगा कि ईसा मसीह का जन्म जो है ना जेरूसलम एक जगह है, उसी के निकट बेथलहम एक जगह था, वहीं पे हुआ था। जैसे कि मान लीजिए आपको बोले कि आपका भारत में जन्म कहाँ हुआ, तो आप बोलिएगा बिहार में हुआ। और बिहार के किस जगह पे हुआ, तो मान लीजिए किसी का जन्म, जैसे मेरा जन्म मेरा जन्म बिहार के बांका जिला में हुआ है, तो हम बोलेंगे कि भाई बांका जिला में हमारा इस जगह पे जन्म हुआ है और बिहार राज्य में पड़ता है, वो भारत का। तो ठीक वैसे ही आपको भी बोलना होगा ना कि आपका जन्म जिस जिला में पड़ता होगा वह आपको डिफाइन करना होगा। तो ठीक ऐसे ही इनका बेथलहम जो जगह है वहीं पे हुआ था, जेरूसलम में, ठीक है। इसको याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि उनका जन्म कहाँ हुआ था ईसा मसीह का, ठीक है। उनके माता पिता को जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है ना माता पिता को लेकर पूछ दिया है। हम देखे थे पाटलिपुत्रा में, आप भी देखे होंगे कि क्वेश्चन में पूछा था कि इनके माता पिता का नाम क्या था, तो इस तरह से आपको माता पिता का भी नाम ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ईसा मसीह के माता का नाम मेरी, जिसको मरियम भी आप देखिएगा कहीं कहीं लिखा हुआ है, एन सी ई आर टी मेरी लिखती है, अन्य पुस्तकों को भी देखिएगा तो मेरी लिखती है, मरियम जो भी आपको याद रखना कर लीजिएगा। पिता जो थे यूसुफ थे, ठीक है। तो दोनों बातें ध्यान में रखिएगा। तो अब देखिए इनकी कहानी को सुनिए, कहानी को सुनिएगा तही तभी आप ये समझ पाइएगा कि इस धर्म का उदय होने के पीछे का रीजन क्या था। तो अब देखिए उस चीज को समझिए। बाल्यावस्था यानी कि जब वो छोटे थे ना, उसी समय से ईसा मसीह लोगों के दयनीय स्थिति को देखकर बहुत दुखी थे। यानी कि देखिए कोई भी समाज में ना, आप अभी देखिएगा इस्लाम धर्म को दिखाएंगे, ईसाई धर्म को दिखाएंगे, इसीलिए दोनों को एक साथ रखे हैं ताकि आप उनमें एक चीजों को आप समझ पाइएगा। जब इन चीजों को लिखिएगा ना तो आपका आंसर ठीक भी होगा, उसके बाद दोनों का कंसेप्ट एक जैसा है तो दोनों का यूज भी हो जाएगा। तो देखिए ईसाई धर्म हो या इस्लाम धर्म, इसलिए इसका उदय हुआ ना कि समाज में व्याप्त कुरीतियों को और जो दिक्कतें हैं समाज में ना, यानी कि जो भी दिक्कत पीड़ा समस्या था उस समय, उसको दूर करने के लिए इन धर्मों का उदय हुआ था। ईसाई धर्म भी उसी में से एक था। इसके बाद उन्होंने अपने उपदेश सीधे साधे शब्दों में दिया। देखिए इनके समाज में बहुत तरह की दिक्कतें थी, इन्होंने उन दिक्कतों को खत्म करने के लिए लोगों को उपदेश देना शुरू किया। उपदेश का मतलब होता है ना, आज आप देखते होंगे फेसबुक, व्हाट्सएप या यूट्यूब पर देखिएगा बहुत से टीचर उपदेश ज्यादा देते हैं, पढ़ाना कम। तो ऐसे ही इन्होंने उपदेश, इनका उपदेश अलग ढंग का है, आप उसको मत ले लीजिएगा कि धर्म को लेकर आपने बोल दिया तो नहीं, इनका उपदेश जो है ये इनका उपदेश सकारात्मक है, लेकिन कुछ नकारात्मक उपदेश आप देखते हैं कि नहीं, यूट्यूब पर आपको मिल जाएगा। तो इनका सकारात्मक उपदेश उपदेश था। इन्होंने कहानियों के माध्यम से लोगों को बताया कि भाई देखिए, और कहानियों के माध्यम से ये बताया कि आपकी जो दयनीय स्थिति है इसको ठीक कैसे किया जा सकता है। उसके बाद उनके उपदेशों के कारण जो है ना, उनका जो उपदेश होता था ना वो साधारण भाषा में होता था, एकदम जो सबको समझ में आ जाए, ऐसी भाषा का यूज जब वो करते थे तो बहुत से लोग इनके बहुत बड़े दीवाने हो गए। दीवाने का मतलब इनके अनुयायी हो गए, ठीक है। अब देखिए उनके इन बातों से लोग बहुत ज्यादा आकृष्ट होने लगे इनके तरफ, यानी कि इनकी जो सीधी साधी बातें थी, सरल बातें थी, उनसे लोग इनकी ओर प्रभावित हुए। प्रभावित होने के साथ साथ क्या होता है ना, इनका सादा जीवन, आकर्षक व्यक्तित्व और सबके लिए अत्यधिक प्रेम और सहानुभूति का बड़ा कारण बना और बड़ी संख्या में लोग इनसे जुड़ने लगे और इनके अनुयायी हो गए, ठीक है। जैसे कि आप देखिएगा बौद्ध धर्म, यहाँ पे थोड़ा देखिए धर्म को समझाने में आपको एक चीज जानना होगा कि जितने भी विश्व में धर्म है ना, तो उनका जन्म के पीछे कोई ना कोई रीजन है, और रीजन में आपको सीधा सीधा लिखना होगा कि उस समय विश्व में बहुत तरह की दिक्कतें थी और उन्हीं दिक्कतों को समाप्त करने के लिए नए धर्म का जन्म हुआ और उसी में ईसाई धर्म का भी जन्म हुआ। और ईसा मसीह ने इसका प्रचार प्रसार करने के लिए साधारण शब्दों का, साधारण बातों का, साधारण कहानियों का यूज किया, ठीक है, जिससे लोग उनके दीवाने हो गए या उनके अनुयायी बनते चले गए, ठीक है। इतनी बातें आप समझ गए। ईसा मसीह जो है निर्भीक होकर अपनी बातों को कहते थे। वह जिन बातों को बुरा समझते थे उनका कटु आलोचना करते थे, यानी कि उनको इस बात का डर नहीं था कि हमारे साथ क्या किया जाएगा। वो सीधा बात ये था उनके साथ कि जो अच्छा है उसको अच्छा बोलते थे, जो बुरा है उसको बुरा बोल देते थे। बहुत से धनी और प्रभावशाली लोग जो है ना उनके शत्रु हो गए। क्योंकि देखिए आप जब किसी का विरोध करना शुरू कीजिएगा, यानी अच्छा खराब बोलना शुरू कीजिएगा, तो लोग आपके विरोधी भी हो जाएंगे। तो ठीक ऐसे ही इनके साथ भी होने लगा। इन लोगों ने फिलिस्तीन में जो है ना वहां का जो रोमन गवर्नर था उसका नाम याद रखिएगा, फिलिस्तीन का रोमन गवर्नर कौन था, ठीक है, तो उसका नाम था पोंटियस पायलेट, ठीक है। इससे इनके विरोध में शिकायत किया, यानी कि जो धनी लोग थे ना वो ईसा मसीह से इतने चिढ़ गए कि उन्होंने पोंटियस पायलट के पास गया और वो बोलने लगा कि देखिए जो हमारा धर्म यहूदी धर्म है इसका विरोध ये कर रहे हैं, यानी कि उन्होंने राजा को भड़काना शुरू कर दिया, यानी कि पोंटियस पायलट को भड़का दिया। अब भड़काने के कारण क्या होता है ना, रोमन राजा रोमन शासकों के विरुद्ध ए, मतलब भड़काने का काम कर रहे हैं ईसा मसीह, ये बात उनको बोल दिया कौन, यही धनी लोग। इस पर ईसा मसीह को बंदी बना लिया गया। अब देखिए कोई भी आदमी किसी भी राजा को भड़का दिया तो राजा के पास पावर होता था ना कि वो किसी को भी बंदी बना लेता था, तो ठीक इनको बंदी बना लिया गया। उसके बाद इन्हें क्रॉस पर चढ़ाकर प्राण दंड दे दिया गया, यानी कि मृत्यु दंड की सजा सुना दी गई। इसी कारण ईसाई धर्म में आप देखिएगा क्रॉस चिन्ह जो होता है ना इसका बहुत ही पवित्र महत्व है, यानी कि बहुत ज्यादा महत्व है। अब क्रॉस चिन्ह होता क्या है, देखिए इस तरह ये क्रॉस चिन्ह इस तरह से बना होता है और इसी पे ईसा मसीह को देखिएगा लटका दिया गया था और उनके पूरे शरीर में देखिए कील ठोंक दिया गया था, यानी कि आप देखिएगा कि उनको मतलब कांटी से ठोंक दिया गया था और लटका दिया गया था, ठीक है, ईसा मसीह को इसी तरह से। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा और इसीलिए क्रॉस चिन्ह जो है ना ईसाई धर्म को मानने वाले लोग गला में पहनते हैं लॉकेट के रूप में, ठीक है। और उसके बाद देखिए क्रॉस पर बलिदान देने के कारण ही जो है ना इनका जब बलिदान यानी कि क्रॉस पर इनको जो मृत्युदंड दिया गया उसके तीसरे दिन जो है ना ईसा मसीह का के बारे में कहा जाता है कि वो जीवित हो गए थे, ठीक है। प्रतिवर्ष इसी घटना को इस की स्मृति में ईसाई लोग ईस्टर का त्योहार मनाते हैं, यानी कि जो ईस्टर का त्योहार ईसाई लोग मनाते हैं ना वो क्यों मनाते हैं, तो ईसा मसीह को जो प्राणदंड दिया गया यानी मृत्यु दंड दिया गया, इसी घटना की याद में ईस्टर का त्योहार मनाया जाता है, ठीक है। गुड फ्राइडे वह दिन समझा जाता है जिस दिन ईसा मसीह की मृत्यु हुई थी, यानी कि गुड फ्राइडे के दिन कहा जाता है कि इनकी मृत्यु हुई थी, इसलिए आप देखिएगा गुड फ्राइडे को स्कूल कॉलेज सब छुट्टी रहता है, ठीक है। बड़े दिन को ईसाई में उनके जन्म के उपलक्ष्य पर मनाया जाता है, यानी पच्चीस दिसंबर को जो बड़ा दिन हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो उनके जो है ना डेट ऑफ बर्थ के कारण, यानी उनके जन्मदिन के अवसर पर करते हैं, ठीक है। तो इतनी चीजें उनके जीवन से संबंधित थी जिसको हमने समझा दिया आपको। अब आ जाइए अगले टॉपिक को समझते हुए चलिए कि अगला टॉपिक इनसे संबंधित क्या है। तो देखिए ईसा मसीह के उपदेश, यानी कि उन्होंने जो भी अपने उपदेश दिए वो किस तरह दिए, लोगों को वो आकृष्ट किए तो कैसे किए, वो चीज आप समझिएगा। ईसा मसीह बहुधा ईश्वर को, तो देखिए ईसा मसीह का मानना था ना कि राज्य जो है ना वो ईश्वर का प्रतिनिधि है, यानी कि राज्य में जो भी सत्ता चलती है वो ईश्वर ईश्वर ही उसको डायरेक्ट चलाता है। और उनका मानना था ना कि पूरे पृथ्वी पर ईश्वर ही जो है ना वो सत्ता का सर्वोच्च है, यानी वो इस बात को भी मानते थे कि ईश्वर से बढ़कर कोई है ही नहीं। और उसके बाद इनका बोलना था कि देखिए मनुष्य जो है ना वो ईश्वर से प्रेम करे और प्रेम से पवित्र होकर उनसे पूर्ण आस्था रखकर ईश्वर के राज्य की स्थापना कर सकता है। यानी वो बोलते हैं कि मनुष्य जो है ईश्वर ईश्वर पर प्रेम और आस्था रखेगा और उन पर जो है एक तरह से आप कहें तो इस तरह की आस्था रखकर ही एक नए राज्य जिसमें ईश्वर की सत्ता हो उस तरह की राज्य की स्थापना कर सकता है। वे ईश्वर को पिता और अपने को यानी कि जो लोग हैं यानी जनता जो है उसको उनका पुत्र मानते थे, यानी कि ईश्वर को ही पिता मानते थे वो, ठीक है। और मनुष्य को अपने पड़ोसियों से प्रेम करने की शिक्षा भी देते थे, ठीक है। वो बोलते थे ना कि आप प्रेम से रहिए, किसी से भी रहिए तो प्रेम से मिलिए जुलिए, जो भी काम करते हैं वो प्रेम से कीजिए, उसमें किसी भी तरह का द्वंद्व नहीं रखिए, ठीक है। तो इतनी चीजें उनके उपदेश के अंतर्गत थी। और भी चीजों को देख लीजिए, थोड़ा बहुत है तो उसको भी देखिए। ईसा मसीह सीधी साधी शिक्षाएं, मतलब जो उनकी जो भावनाएं थी या उनका जो उपदेश था वो सीधा साधा लैंग्वेज में होता था, जिससे लोग उससे जुड़ते गए, उनके हृदय में इनकी बातों को घर कर गया, यानी कि ये अपने अनुयायियों को अपनी ओर आकृष्ट करने लगे, लोग उनसे जुड़ गए और आत्मविश्वास और साहस का संचार लोगों में होना लगा, होना शुरू हो गया। धीरे धीरे रोम में ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार हुआ। फिर देखिएगा सेंट पीटर गिरजाघर का बड़ा पादरी जो होता था ना वो जीसस क्राइसिस का प्रतिनिधित्व माना जाता था, यानी कि ईसा मसीह का प्रतिनिधि माना जाने लगा। यानी ईसा मसीह के बाद जो है वहां पे देखिएगा सेंट पीटर जो गिरजाघर है रोम में, वहीं के जो प्रतिनिधि हैं, यानी वहीं का जो इस एक तरह से पादरी जो होता है ना, पादरी मतलब पंडित एक तरह से कहिए, उसमें पूजा पाठ करने वाला ईसाई में, तो वो जो है ना प्रतिनिधि माने जाने लगे किसका, ईसा मसीह के, ठीक है। तो वहीं के, बाकी और कहीं के नहीं, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। इस कारण लोग उसे पोप अर्थात पिता कहने लगे, ठीक है, जो पादरी होता था उसको। कहा जाता है कि रोम का सम्राट भी ईसाई धर्म को स्वीकार कर लिया था बाद में। चौथी शताब्दी के अंत तक रोम का पूरा साम्राज्य ही जो है ना वो ईसाई धर्म को अपना लिया था। यानी कि कहने का सीधा आपको बता दें कि ईसाई धर्म का उदय जो हुआ उसके उदय के पीछे का रीजन यही था कि वहां पे बहुत ज्यादा कुरीतियां फैली हुई थी, कहाँ, यूरोपियन कंट्रीज में, ठीक है। और वहां के लोगों की स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं थी। इन्हीं चीजों को ठीक करने के लिए ईसाई धर्म का उदय हुआ और इसका उदय करने वाला कोई और नहीं, ईसा मसीह थे। उनके माता पिता का नाम जरूर ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए इनका जन्म कहाँ हुआ था, बेथलेहम में हुआ था, इस बात को ध्यान में रखिएगा। उसके बाद इन्होंने देखिए अपनी सीधी सादी बातों के साथ लोगों से अपने उपदेश देने प्रारंभ किए और उसी उपदेश से प्रभावित होकर लोग इनके अनुयायी बनने लगे। इन्होंने बोला कि ईश्वर ही इस पूरे पृथ्वी पर जो है ना, पृथ्वी का हेड जो है, मालिक जो है ईश्वर है और हम लोग उसके संतान है, वो हम लोग के पिता के समान है। और वो बोलते थे लोगों को कि देखिए आप प्रेम और करुणा की भाव अपने अंदर रखते हैं तो ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं, यानी ईश्वर के राज्य को स्थापित कर सकते हैं अपने यहाँ, ठीक है। और वो बोलते थे पड़ोसियों के साथ अच्छा व्यवहार रखिए। ये सभी चीजें उनके उपदेश का भाग था जो कि हमने बताया था, ठीक है। और इसी के तहत आप देखिएगा चौथी शताब्दी ईसा पूर्व, चौथी शताब्दी आते आते, ईसा पूर्व नहीं, चौथी शताब्दी ईस्वी तक आते आते पूरे रोम में जो है ना ईसाई धर्म का उदय मतलब फैलाव हो गया और धीरे धीरे पूरे विश्व में इस धर्म का प्रचार प्रसार होना प्रारंभ हो गया। ईसाई धर्म की पवित्र ग्रंथ जो है ना वो बाइबिल है। इस बात को ध्यान में रखना है कि बाइबिल किसका है और कुरान हदीस किसका है। तो कुरान हदीस इजमा कयास ये नाम आए तो ईसाई धर्म में नहीं लगा दीजिएगा, उसको लगाइएगा इस्लाम में, और ईसाई धर्म का है बाइबिल, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। इसी में ईसा मसीह के उपदेशों का संग्रह है, यानी बाइबिल वह ग्रंथ है जिसमें ईसा मसीह ने जितने उपदेश दिए ना सब चीज उसमें लिखा गया है। बाइबिल शब्द का अर्थ होता है पुस्तक, यानी कि बाइबिल जो शब्द है उसका अर्थ ही होता है पुस्तक, ठीक है। इसमें ईसा मसीह के जीवन चरित्र और शिक्षाएं दी गई है। बाइबिल पहले यहूदियों की भाषा यानी हिब्रू में लिखी गई थी, यानी बाइबिल का सबसे पहली बार जो लिखा गया था ना बाइबिल को, तो उसको हिब्रू में लिखा गया था और बाद में इसका ट्रांसलेशन यूनानी और इंग्लिश भाषा में हुआ था, समझे। और इंग्लिश भाषा में कब हुआ था, तो इंग्लैंड के राजा जो थे जेम्स प्रथम, उन्हीं के आदेश पर इंग्लिश में इसका अनुवाद हुआ कब, सत्रहवीं शताब्दी में। तो इतनी चीजें बाइबिल को लेकर भी ध्यान में रखनी है कि बाइबिल की भाषा क्या थी, हिब्रू थी, बाद में यूनानी और फिर अंग्रेजी भाषा में इसका अनुवाद हुआ। और बाइबिल जो है इसी में उनके उपदेश यानी ईसा मसीह के उपदेश और शिक्षाओं के बारे में चर्चाएं की गई है या लिखा गया है, ठीक है। तो इतना टॉपिक आपको ध्यान में रखना है ईसा मसीह को लेकर। अब देखिए क्वेश्चन क्या बनेगा, तो क्वेश्चन को कहीं नोट आउट नोट डाउन कर लीजिए कि ईसा मसीह, मतलब आपसे क्वेश्चन ये पूछे कि ईसा मसीह के जीवनी और उनकी शिक्षाओं का वर्णन करें, तो यही चीज लिखना है। आपसे पूछ दे कि इस्लाम मतलब माफ कीजिएगा ईसाई धर्म के उद्भव और विस्तार पर प्रकाश डालें, तो इतना ही लिखना है, ठीक है। दोनों ही क्वेश्चन एक जैसा है, बस नाम खाली ट्विस्ट कर देगा ईसा मसीह और ईसाई धर्म, ठीक है। तो यही आगे का बदलेगा और बाकी क्वेश्चन यही रख देगा। तो इसको इसी तरह से ध्यान में रखते हुए लिखना है, जो कि फॉर्मेट अभी आपको बता दिए। अब चलिए दूसरा जो टॉपिक इसी में है, दूसरा टॉपिक barbar aakraman, तो वो क्या है तो उसको अब देखिएगा। अब देखिए एक बात बताते हैं, रोमन साम्राज्य जो यूनिट थर्ड में आपको पढ़ाए थे, जो कि रेगुलर व्यूअर है उनको पता है कि यूनिट थर्ड में आपको रोमन साम्राज्य पढ़ना है। तो रोमन साम्राज्य जो आप देखिएगा पूरा बहुत बड़ा रोमन साम्राज्य था, क्योंकि इसकी जो है विस्तार जो है बहुत से क्षेत्रों में बटा हुआ था ना। आप जानते हैं रोमन साम्राज्य इतना विस्तृत था, जब वहां पे पढ़ाए थे आपको, कि वहां पे मतलब जो शासक तंत्र, शासन तंत्र था ना, वो तो शासक चलाता ही था, लेकिन उतने बड़े क्षेत्रों को कवर करने के लिए वो सेना को गठित करता था, जो कि टुकड़ियों में बटा हुआ था, और वो उस क्षेत्र के सभी जगह को एकदम एक तरह से बांध के रखने का काम करता था। लेकिन समय की दुर्गति भी होती है और समय का पहिया भी घूमता है, एक बात आप जानते हैं। तो रोमन साम्राज्य के इतिहास में भी एक पहिया घुमा है, जो कि है barbar aakraman के रूप में। तो आखिर barbar aakraman है क्या, तो उसको समझिए। तो बर्बर वो लोग होते हैं ना, बर्बर का मतलब ही आप समझिए ना, वो लोग जो कि एकदम उल्लड़ हो, जो कि लुटेरे हो, जो आक्रमणकारी हो, जो कि साहसी हो, ऐसे लोगों को बर्बर कहा जाता है। यानी कि वो मारपीट करना ज्यादा पसंद करते हैं। बर्बर का मतलब ये होता है जो कि मारपीट ज्यादा पसंद करते हैं, लूटना ज्यादा पसंद करते हैं, तो ऐसे लोग को बर्बर कहा जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही लोग जो है ना पूरे विश्व में पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत से जगहों पर पाए जाते हैं। जैसे कि आप हून आक्रमण के बारे में सुने होंगे, तो हून लोग हैं, उसी तरह देखिए विसिगाथा लोग हैं, ये सब बर्बर लोग कहलाते थे, ठीक है। तो ये लोग क्या किए ना कि इनकी सबसे बड़ी दुविधा ये थी ना, जहाँ पे ये लोग रहते थे ना वहां पे इनको रहने में बहुत तरह की दिक्कतें होती थी, और इन्हीं दिक्कतों से उबने या बचने के लिए इन्होंने अन्य क्षेत्रों पर आक्रमण करना प्रारंभ किया। तो बर्बर लोगों की सबसे बड़ी दुविधा ये थी कि ये जातिगत रूप से ही, यानी बचपन से ही ये लड़ाकू प्रवृत्ति के थे, यानी इनको युद्ध ही पसंद था, ये शांति से बैठना पसंद नहीं करते थे, ये मारकाट ही पसंद करते थे। इस वजह से भी इन्होंने विश्व के कई एक जगहों पर आक्रमण किया। जैसे कि प्राचीन भारत को पढ़िएगा तो प्राचीन भारत में हून का आक्रमण हुआ, ठीक वैसे ही रोमन साम्राज्य में देखिएगा तो यहाँ पे आप देखिएगा बर्बर जातियों का आक्रमण हुआ। तो इसका रीजन यही था कि उनकी बैकग्राउंड ही ऐसी थी कि इनको युद्ध करना ही पसंद था, इसलिए भी किए। दूसरा, इनकी भौगोलिक स्थिति इतनी खतरनाक थी, यानी कि यहाँ पे की भौगोलिक स्थिति जहाँ पे ये लोग रहते थे ना वहां पे रहना मुश्किल था, इसलिए ये चाहते थे कि एक अच्छा जगह मिले हमको, जलवायु अच्छा मिले जहाँ पे हम रह सके। तीसरा इनका लाभ ये भी था या सोच ये भी था कि ये राजनीतिक रूप से कहीं पे जाके वहां पे रह के अपनी सत्ता को स्थापित करें और वहां पे एक तरह से मोनार्की सिस्टम को स्थापित करके वहां पे रूल करना शुरू करें। तो यह भी इनका एक मतलब एक मानना था या एक विचार था। और तीसरा था आर्थिक स्थिति इनकी बहुत अच्छी नहीं थी, इनकी जनसंख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी और उनको खाने पीने का सामान भी नहीं था उनके पास। इस वजह से ये चाहते थे कि दूसरी जगह पर अटैक करेंगे, वहां पे आक्रमण करके वहां रहने लगेंगे ना, तो धीरे धीरे हमारी स्थिति सुधरेगी और हम लोग खाने पीने का चीज से भी परिपूर्ण हो जाएंगे और वहां शासन भी हम कर पाएंगे। इन्हीं सोच से इन लोगों ने रोमन साम्राज्य पर आक्रमण किया। यही लोग थे बर्बर। तो देखिए एकदम आपको शॉर्टली इतना चीज बता दिए और यही चीज अब लिखे हुए हैं, इसी को आप जब पढ़ लीजिएगा ना तो बस बात खत्म, ये कहानी ही पूरा खत्म हो जाएगा। और एक बात आप जान लीजिए, इतिहास को उस तरह से पढ़ना है ना जिससे कि आपको आंसर लिखने का तरीका पता हो और एक सटीक आंसर लिख के आप सही उत्तर लिखने के साथ साथ आपको अच्छा नंबर भी मिल जाए, ठीक है। तो उस टेक्निक को ज्यादा यूज करना है, ना कि ऐसे लिखिएगा कि मतलब आप लिखे जा रहे हैं और आप ही को नहीं पता है कि क्या लिख दिए। तो उन्हीं चीजों को यूज करना है वहां पे, ठीक है। तो अब चलिए धीरे धीरे चीजों को शुरू करते हैं अब यहाँ से। तो बर्बर जाति के लोग आरंभ से ही लड़ाकू, आक्रामक और लुटेरे प्रवृत्ति के होते थे, जो कि अभी हम बता दिए, यानी इनको लड़ाई झगड़ा ही पसंद था। ये यह अपनी आजीविका को चलाने के लिए ना दूसरे जातियों पर आक्रमण कर उनको लूटने का काम करते थे। इनका मानना था ना कि ये लोग मानते थे ना कि हमको अगर अपनी आजीविका चलानी है, यानी खाना पीना हमको चाहिए, तो दूसरों पर आक्रमण करेंगे, उनको हरा देंगे, वहां से जो भी मिलेगा उसी से हम खा पी के अपना जिंदगी चलाएंगे। इसके पीछे का महत्वपूर्ण कारण यह था कि इनकी भौगोलिक स्थिति अच्छी नहीं थी। इनकी भौगोलिक स्थिति इतनी गंदी थी ना कि जहां पे ये लोग रहते थे ना उस जगह पे रहना यानी शारीरिक लाभ के लिए भी, शारीरिक दृष्टि से भी अच्छा नहीं था। ऐसे जगहों पे ये लोग रहते थे, यानी कि वहां का टेम्परेचर बहुत ज्यादा या अन्य तरह की दिक्कतें वहां होती थी। तो इन्हीं चीजों को लेकर ये लोग चाहते थे कि एक नया क्षेत्र में जाएं और वहां पे आक्रमण करें, ठीक है, इन्हीं सब विचारधाराओं को लेकर, ठीक है। तो भौगोलिक स्थिति अत्यंत दुर्गम होने के कारण इन लोगों ने एक नए स्थान को खोजना प्रारंभ किया। इसी क्रम में जानते हैं इन लोगों का आक्रमण भारत अन्य देशों पर भी हुआ और इसी क्रम में एक जगह यह था रोम, जहाँ पे इनका आक्रमण हुआ, रोमन साम्राज्य पर हुआ, ठीक है। इन्हीं मंशा ने बर्बर आक्रमणकारियों ने आक्रमण किया, यानी यही कारण था जिसके कारण इन्होंने बर्बर आक्रमणकारियों ने विश्व के सभी जगहों पर आक्रमण किया। तो अब चलिए एक एक करके कारण क्या था उसको देखते हैं, फिर इसके प्रभाव को देख लेंगे, ठीक है। तो बर्बर जाति के लोगों ने रोमन साम्राज्य पर लगभग कब से कब तक, तो एक सौ ईसा पूर्व से लेकर चार सौ छिहत्तर ईस्वी तक आक्रमण किया है। तो ये डेट याद रखिएगा, लगभग एक सौ ईसा पूर्व से इन्होंने शुरू किया और लगभग पांच सौ साल तक इन्होंने आक्रमण करने का काम किया था। कहाँ पे? रोमन साम्राज्य पर, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है। प्रारंभिक आक्रमण जब इनका हो रहा था तो उसको तो रोमन साम्राज्य के जो शासक थे उन्होंने असफल कर दिया, यानी कि उनको हरा दिया, उनके आक्रमण को विफल कर दिया। लेकिन क्या होता है ना कि आप एक चीज जानिए कि हथौड़े के बारे में आपने सुना होगा कि हथौड़े को जितना पीटिएगा लोहे पर ना, तो वो धीरे धीरे एक बार में काम ना करे, लेकिन जितना बार पीटिएगा ना तो वो कभी ना कभी लोहे को तोड़ ही देगा। तो ठीक वैसा ही इन लोगों ने भी आक्रमण करना छोड़ा ही नहीं और आक्रमण ये करते रहे। यही वजह है कि रोमन साम्राज्य का जो पूरा एक विस्तार था, जो फैला हुआ रोमन साम्राज्य बहुत बड़े एरिया में था, वो धीरे धीरे छोटा हो गया इन्हीं के आक्रमण के कारण, ठीक है। तो इस बात को भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा। अब चलिए धीरे धीरे इनके आक्रमण के पीछे का कारण क्या था उसको एक एक करके आप समझते चलिएगा। देखिए कारण हम बता चुके हैं, लेकिन आपको फॉर्मेट में लिखना भी होगा ना। ये तो पूरा इंट्रोडक्शन था, जितना अभी आपको पढ़ा है, यानी कि जो भी आपको दिखा रहे थे वो इंट्रोडक्शन था। अब यहाँ से देखिए कि बर्बर जाति के लोगों का रोमन साम्राज्य पर आक्रमण के क्या कारण थे, अब उसको देख लीजिए। तो पहला आक्रमण था, आक्रमण का कारण ये था कि बर्बर जाति के लोग जो है ना, उनकी जातिगत जो नीतियां हैं या उनका जो स्वभाव था, इसी की वजह से इन्होंने आक्रमण किया था। यानी इनकी जातिगत स्वभाव ये था ना कि ये लड़ना ज्यादा पसंद करते थे, यानी ये लड़ना, लूटना किसी को या युद्ध करना, ये सब पसंद करते थे। तो पहला कारण यही था जो कि हम पहले भी बताया और इसको पढ़ लीजिएगा खाली। दूसरा आर्थिक कारण था। तो देखिए बर्बर जाति के लोगों की जनसंख्या धीरे धीरे बढ़ रही थी। अब बढ़ती हुई जनसंख्या में जरूरत होता है कि अनाज, भोजन ये सब इनको आराम से मिले। लेकिन देखिए जब जनसंख्या बढ़ रहा है, इनके पास जो है भूमि कम है और रहने का जगह भी कम है, तो इस वजह से इन लोगों को लगता था ना कि दूसरे जगह पे हम माइग्रेट करेंगे यानी जाएंगे तो हमारी जो है वहां पे खाने पीने का चीज भी मिलेगा और हम अच्छे से रह भी पाएंगे। तो इस वजह से यानी आर्थिक कारणों से भी इनका आक्रमण होता रहा। और ये लुटेरे प्रवृत्ति के थे, यानी कि लूटना खसूटना इनका मुख्य काम था, इस वजह से भी इन्होंने आक्रमण किया था। दूसरा कारण ये भी ध्यान में रखना है। तीसरा कारण जो है इसका, इससे रिलेटेड उसको देख लीजिए, भौगोलिक स्थिति। यानी कि आपको हम पहले भी बताए कि इनका जो जन्म जहां होता था ना, यानी कि जो बर्बर लोग जहां रहते थे शुरू से ना, वो जगह ही अच्छा नहीं होता था, यानी वो इनके जीवन के अनुकूल नहीं था। इस वजह से ये लोग चाहते थे ना एक नया जगह जाए जहाँ पे जीवन भी अच्छे से चल सके और वहां पे रह भी सके, ठीक है। इन कारणों से भी इन्होंने आक्रमण किया था। उसके बाद देखिए चौथा आक्रमण का कारण था कि इनकी बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण इनके पास जो खाने पीने का चीज था उसका जो है ना बहुत कम ही संसाधन था, यानी कि खाने पीने की चीज बहुत कम है और लोग ज्यादा है, तो इस वजह से भी ये चाहते थे दूसरे जगह जाएंगे, वहां पे लूट खसोट मराए मचाएंगे और वहां से चीजों को मतलब लूट के हम खा पी के अपना जिंदगी जिएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए पांचवा कारण था राजनीतिक महत्वाकांक्षा। देखिए राजनीतिक महत्वाकांक्षा ये थी ना कि ये लोग चाहते थे नई जगह पर जाके वहां के लोगों को हराकर वहां पे अपनी सत्ता को स्थापित करें और उसी सत्ता के मातहत अपने शासन तंत्र को वहां चलाने का काम करना चाहते थे, तो इसलिए भी इन्होंने आक्रमण किया था, ठीक है। तो ये पांचवा कारण था। अब देखिए जो इनके जो कारण थे ये तो आप समझ गए। अब देखिए इसके प्रभाव क्या पड़े, यानी कि आपसे पूछेगा बर्बर आक्रमण के कारण और प्रभाव को लिखिए, तो कारण आपका खत्म हो गया, अब यही से प्रभाव है, तो प्रभाव को अब देख लीजिए कि इसके क्या क्या प्रभाव पड़े और इससे क्या रिजल्ट निकला कि यानी कि रोमन साम्राज्य रहा या खत्म हो गया, ये भी आपको जानना होगा। तो ठीक है, तो अब उसको समझने का प्रयास कीजिए। इन तमाम कारणों के कारण देखिए आप जब लिखिएगा प्रभाव ना, तो आप उसमें कारणों की चर्चा कीजिएगा और कारण का चर्चा करते हुए बताइएगा इन सभी कारणों की वजह से इन लोगों ने क्या किया, आक्रमण करना प्रारंभ किया। और इन्होंने आक्रमण केवल रोमन साम्राज्य पर नहीं किया, विश्व के अन्य क्षेत्रों में भी किया, जैसे भारत पर भी आक्रमण हुआ था इनका, हुनों का आक्रमण हुआ था ना, उसी तरह रोम रोमन साम्राज्य पर इनका आक्रमण हुआ। तो इसी तरह से इन्होंने अन्य क्षेत्रों पर यानी विश्व के सभी क्षेत्रों पर आक्रमण करने का प्रयास करना प्रारंभ किया, ताकि वहां जाकर ये बसे रहे और वहां के लोगों को लूट कर अपने जीविका को चला सके, ठीक है। अब देखिए बर्मन इन बर्बर आक्रमणकारियों का आक्रमण होता रहा। आरंभिक दौर में रोमन साम्राज्य के जो भी शासक थे ना, उन्होंने इनके आक्रमण को विफल भी कर दिया, यानी कि उनको सफलता नहीं मिली। किनको? रोमन साम्राज्य पर आक्रमण जब बर्बर आक्रमणकारियों का शुरू में हो रहा था ना, तो उस समय इनको बहुत ज्यादा सफलता नहीं मिली। इन सब के बावजूद बर्बर जाति के लोग धीरे धीरे रोमन सेना में प्रवेश पाने लगे, यानी कि ये लोग रोमन सेना में घुस गए, ठीक है। और इन्होंने किसी तरह रोमन सेना में अपना जगह बनाया। और रोमन सेना में जब देखिए सैनिक जब बन जाएगा किसी भी देश का कोई भी बर्बर जाति के लोग, तो वो क्या करेगा, वो धीरे धीरे अपने घर पड़ोस अगल बगल वाले लोगों को भी लाना शुरू किया। और धीरे धीरे क्या हुआ ना, रोम रोमन साम्राज्य जो है उसमें बहुत से बर्बर जाति के लोग आ गए। अब आ गए तो उन्होंने धीरे धीरे क्या किया, अपना संगठन बना लिया और संगठन बनाकर ये आक्रमण करते रहे, ठीक है। अब देखिए जब जब मजबूत राजा रहेगा कोई भी आ, मतलब शासन तंत्र में, तब तक वह अपने ऊपर होने वाले आक्रमण से अपने राज्य को बचा लेगा। लेकिन जैसे ही राजा कमजोर होगा ना, तो जब भी उसके ऊपर कोई बाहरी आक्रमण होगा तो वो उससे उसको नहीं बचा पाएगा। तो ठीक वैसा ही हुआ। उसी समय देखिए थियोडोसियस नामक एक राजा था, जिन्होंने इस आक्रमण को खत्म करने के लिए या इससे अपने राज्य को बचाने का प्रयास भी किया, उसकी घेराबंदी करी, उसने सेना को संगठित किया, ये तमाम कार्य किए, उसने अपने राज्य को बचाया भी। लेकिन उसके बाद जो उसका बेटा होता था, हुआ ना होनोरियस, ठीक है। होनोरियस ने भी अपने साम्राज्य को बचाने का पूरा प्रयास किया, आरंभ में इसको सफलता भी मिली, लेकिन धीरे धीरे देखिए समय का पहिया घूमता है और ये एक गलती करके बैठ गया। कौन? होनोरियस। ये क्या किया, ब्रिटेन के इलाके में जो रोमन सेना थी ना, वहां भी मतलब एक तरह से आप देखिए पश्चिमोत्तर जो क्षेत्र था इसका, ब्रिटेन वाला इलाका, उस क्षेत्र में रोमन सेना थी। वहां पे रोमन सेना मतलब अपनी एक तरह से कहिए तो साख बनाए हुए थी, यानी कि वहां पे प्रोटेक्ट करने का काम कर रही थी। लेकिन इसने देखा कि देखिए रोमन आक्रमण का, रोमन साम्राज्य पर हूणों का आक्रमण या बर्बर जातियों का आक्रमण ज्यादा हो रहा है, तो इसने सेना को वहां से यानी पश्चिम एरिया से बुलाकर अपने सेंट्रल यानी केंद्र वाले एरिया में बुला लिया। जब इसने अपनी सेना को केंद्र वाले इलाके में अपने पास बुला लिया ना, तो इसका एक लाभ हो गया किसको, ये बर्बर आक्रमणकारियों को। और इन आक्रमणकारियों ने उस सीमा पर यानी पश्चिमी सीमा जो था रोमन साम्राज्य का ना, उस पर धीरे धीरे आक्रमण करना प्रारंभ किया और उस पर अधिकार भी अपना स्थापित करना आरंभ कर दिया, जिससे अब दिक्कतें देखिए नहीं पैदा होगी। इसके बाद देखिए इन, इन इनके बराबर आक्रमण के कार्यों से क्या होता है ना कि एक मिनट, इन बर्बर, देखिए यहाँ पे थोड़ा गलत लिखा गया है, ठीक है, तो आप लिख लीजिएगा, इन बर्बर आक्रमणकारियों में एक था हून, ठीक है। हूनों ने भी क्या किया, पूरे विश्व के साथ साथ यहाँ भी तहस नहस यानी तबाही मचाने का काम किया और ये लोग भी यहाँ पे रोमन साम्राज्य पर आक्रमण किए। और इन्हीं आक्रमणों के पश्चात क्या होता है ना, जब यहाँ पे कमजोर शासक का सत्ता होता है कहाँ, रोमन साम्राज्य में, उसी समय इनका आक्रमण एकदम दिन प्रतिदिन बढ़ता गया। और इससे क्या हुआ ना कि रोमन साम्राज्य का पश्चिमी इलाका जो था, ये वाला आप मान लीजिए ये रोमन साम्राज्य है, तो इसका जो पश्चिमी इलाका ये वाला इलाका था ना, इस पर धीरे धीरे बर्बर आक्रमणकारियों ने आक्रमण करके धीरे धीरे अपनी सत्ता को यानी कि अपने क्षेत्र, इन क्षेत्रों पर अपने अधिकार स्थापित करने लगे। और इससे ये होता है ना, बाद में आप देखिएगा रोमन साम्राज्य का विघटन भी शुरू हो जाता है इन्हीं कारणों से। तो बर्बर आक्रमणकारियों का यही एक रोल है, यानी यही प्रभाव है जिसको हमने बता दिया। पूरे आक्रमण का कारण आपको बता दिए और इसके प्रभाव को बता दिए, यानी सीधा आप समझिएगा। अब देखिए एक लाइन में आपको सीधा बता देते हैं कि बर्बर आक्रमणकारी इसलिए आक्रमण किए कि उनकी भौगोलिक स्थिति अच्छी नहीं थी, उनको लड़ने का शौक था। तीसरी बातें इसमें ध्यान में रखनी है कि वो राजनीतिक सत्ता भी अपनी हथियाना चाहते थे, और चौथी कि आर्थिक कारणों से भी वो लड़ना चाहते थे, दूसरी जगह पर अपना अधिकार स्थापित करना चाहते थे। ये सब कारण था। लेकिन इसका इम्पैक्ट ये हुआ ना कि इनके आक्रमण शुरू में जो हुए वो विफल हुए, लेकिन बाद में वही हुआ कि इन्होंने सफलता पा लिया और सफलता पाने के साथ ही रोमन साम्राज्य का विघटन भी हो गया। और रोमन साम्राज्य का विघटन नहीं कहिए, उसका भवन धीरे धीरे चरमराना शुरू हो गया। यानी एगो घर आप बनाए और घर में कहीं से आप मान लीजिए वो दीवार तोड़ दिए तो क्या होगा, धीरे धीरे घर तो टूट के गिरेगा ही ना। तो ठीक वैसे ही रोमन साम्राज्य का भी हो गया कि एक वो दीवार उसका घसक गया, यानी पश्चिमी इलाका उसका घसक गया, और इसके बाद धीरे धीरे ये रोमन साम्राज्य पतन की ओर अग्रसर हो गया। इतनी चीजें इससे रिलेटेड आपको ध्यान में रखनी थी, इतना ही चीज आपको लिखना भी है। ये हो गया बर्बर आक्रमण, ठीक है। अब आ जाइए अगला टॉपिक जो आपके लिए है वो है इस्लाम धर्म। चूंकि देखिए इस्लाम धर्म इसलिए भी जानना जरूरी है क्योंकि ये आपके एग्जाम को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ऑब्जेक्टिव भी बना है, ठीक है।
तो पहली बात तो ये समझेंगे कि इस्लाम धर्म का उदय क्यों हुआ। तो आपको बता देते हैं, इस्लाम धर्म का उदय जो हुआ है वो अरब प्रायद्वीप में हुआ है। तो अरब प्रायद्वीप का मतलब ये होता है ना कि आप देखिएगा मैप में आपको हम पढ़ाए थे इस्लाम का जब उदय हम पढ़ाए थे ना, वहां भी बताए थे कि अरब प्रायद्वीप में इसलिए इस धर्म का उदय हुआ ना कि उस क्षेत्र में क्या है ना कि कोई नया धर्म उभरना भी चाहिए था, इसलिए कि वहां पे बहुत से धर्म थे, ठीक है, पहले से ही वहां के लोग मूर्ति पूजा करते थे। वहां के लोग जो है ना, अरब जो इलाका है वो बड़ा रेगिस्तानी इलाका है, ठीक है, तो वहां के लोग जो है ना अपने में ही एकदम लड़ाई झगड़ा करते रहते थे और इन्हीं वजहों से एक नए धर्म का उदय हुआ। यानी कि आपने ईसाई धर्म को देखा, क्या हुआ कि वहां की स्थिति अच्छी नहीं थी। कहाँ पे? यूरोप की स्थिति अच्छी नहीं थी, रोम में जहाँ पे ये धर्म उभरा था उस जगह पे अच्छी, जेरूसलम में, तो वहां की स्थिति अच्छी नहीं थी, इसलिए इस धर्म का उदय हुआ। ठीक वैसे ही आप जब पढ़ेंगे इस्लाम धर्म तो अरब वाले इलाके में भी स्थिति अच्छी नहीं थी और इन्हीं वजहों से एक नए धर्म का उदय हुआ जो कि इस्लाम धर्म कहलाया। तो अब देखिए, देखते हुए चलिएगा, ये देखिए अरब प्रायद्वीप जो है वो लाल सागर, पूर्व में फारस की खाड़ी और दक्षिण में अरब सागर के बीच में अवस्थित है, ठीक है। इसका जो अधिकांश भाग है ना मरुस्थलीय यानी कि रेगिस्तान वाला इलाका है। इसमें जो है ना मक्का जो है हरित पट्टी को छोड़कर बाकी सभी जगह पे कृषि कृषि जो है ना वहां नहीं होता है। उसके बाद देख लीजिए, इस क्षेत्र के निवासी जो है ना, यहाँ पे रहने वाले लोग जो है ना वो जनजातीय होते थे और ऊंट का पालन करते थे। क्योंकि रेगिस्तानी इलाके में ऊंट का ही यूज ज्यादा होता है, ठीक है, ऊंट ही जो है ना वो बालू उलू पर ज्यादा चल सकता है, इसलिए ये लोग ऊंट का पालन करते थे। और यहाँ पे जो है ना जो भी विभिन्न तरह की जातियां थी उनमें संघर्ष भी होता रहता था। और यही वजह है कि इस समय अरब में व्याप्त कुरीतियों यानी कि वहां पे जो भी बुराइयां हैं उसी में जो आपस में संघर्ष होते थे समाज में, और समाज में व्याप्त अशांति के कारण जो है ना एक व्यक्ति था वहां पे मोहम्मद साहब जिनका नाम है पैगंबर मोहम्मद साहब, जिनको पूरा आप देखिएगा बाद में पढ़ आपको अभी तुरंत समझ में आ जाएगा पैगंबर कैसे बने, मोहम्मद साहब क्या था। तो ये इनका नाम है पैगंबर मोहम्मद साहब, इनका जन्म हुआ, ठीक है। और इन्होंने देखा कि भाई देखिए हमारे अगल बगल में हर जगह लड़ाई झगड़ा चल रहा है, तो इस लड़ाई झगड़ा को शांत करने का एकमात्र उपाय है ना कि लोगों को समझा बुझाकर ही तो ठीक किया जा सकता है। इसीलिए ये क्या करते थे ना कि इतना लड़ाई झगड़ा चलेगा, आप भी देखिएगा आपके अगल बगल में लड़ाई झगड़ा होगा तो आप चाहिएगा कि एक ऐसे जगह पे जाएं जहाँ पे शांति मिले, तो यह भी एक शांति वाली जगह को खोजने लगते हैं। और शांति वाले ही जगह को खोजते हुए ये कहाँ चले जाते हैं जानते हैं? हीरा एक जगह है, नाम है गुफा का, यानी पहाड़ के अंदर जो गुफा होता है ना वही गुफा है हीरा, ठीक है। हीरा नामक गुफा में ये चल जाते हैं और तब इनकी उम्र जो है चालीस साल की होती है और वहीं पर जाके ये शांति में अपना भगवान से, ईश्वर से प्रार्थना करने लगते हैं। और इसी बीच में एक व्यक्ति आता है जिब्रील, जो कि दूध दूत होता है, ठीक है, ईश्वर का यानी अल्लाह का दूत होता है, वही आता है जिब्रील, और वो इनको उपदेश देता है कि भाई तुम ईश्वर के नाम पर पढ़ो, यानी कि ईश्वर के बारे में बोलो, लोगों को बताओ ईश्वर के बारे में, ठीक है। तो इन्हीं के उपदेशों को मानकर यानी जिब्रील के बातों को मानकर यही जो पैगंबर मोहम्मद साहब है एक नए धर्म को स्थापित कर देते हैं जिसका नाम होता है ईसाई इस्लाम धर्म। और यही इस्लाम धर्म जो है ना धीरे धीरे उभर के आता है और पूरे विश्व में छा जाता है, ठीक है। तो इतनी चीजें तो आप समझ गए कि ये धर्म क्या है, इसकी स्थापना के पीछे का रीजन क्या था, कारण क्या था, वो चीज आपको हम शॉर्टली बता दिए। क्योंकि आपको चीजों को लिखना है, आप बहुत ज्यादा एकदम आपको तीन तीन पेज का हम बता देंगे तो आप खाली कारण ही जानते रह जाइएगा, चीजों को तो समझ नहीं पाइएगा। तो चीजों को समझाने के पीछे यही रीजन है कि चीजों को आप समझ गए तो अब देखिए आगे की चीजें और भी आसान हो जाएगी। अब देखिए पैगंबर मोहम्मद साहब द्वारा स्थापित नवीन धर्म जो है ना वो एकेश्वरवादी है, यानी कि ये जो इस्लाम है ना ये केवल अल्लाह को मानता है, इसके अलावा किसी को नहीं। जैसे हिंदू धर्म में देखिएगा हम लोग कृष्ण को भी पूजते हैं, राम को भी पूजते हैं, उसके बाद शिव जी को भी पूजते हैं, सबको पूजते हैं, लेकिन ईश्वर मतलब सब तो ईश्वर के ही रूप में ना, इन्हीं को हम पूजते हैं। लेकिन ये जो धर्म को मानने वाले हैं इस्लाम धर्म को, ये लोग केवल और केवल किसको, अल्लाह को पूजते हैं, यानी कि भगवान के रूप में ये अल्लाह की पूजा उपासना करते हैं, ठीक है। अपने आप को ईश्वर जिसे वे अल्लाह कहते हैं ना, का संदेश वाहक घोषित कर दिया। उसके बाद देखिए ये एकेश्वरवादी धर्म है, कौन है, इस्लाम। और इसी में आप देखिएगा ये जो पैगंबर मोहम्मद साहब है वो अपने आप को इसका जो है दूत घोषित कर देते हैं, यानी प्रचारक घोषित कर देते हैं, और उन्होंने अपने धर्म का प्रचार प्रसार करना प्रारंभ कर दिया। इस्लाम का अर्थ होता है क्या जानते हैं, समर्पण, यानी कि जिसने अल्लाह के सामने समर्पित कर दिया खुद को, उसी को बोलते हैं इस्लाम, ठीक है। उनके अनुयायी मुसलमान कहलाते हैं, और मुसलमान का अर्थ होता है जिसने समर्पण कर दिया। मुसलमान का अर्थ होता है जिसने समर्पण कर दिया, और इस्लाम का अर्थ होता है क्या, जिसने अल्लाह के सामने समर्पण कर दिया, ठीक है। तो इतनी चीजें इससे रिलेटेड आपको ध्यान में रखना। अब हम लोग देखते हैं कि पैगंबर मोहम्मद का सामान्य परिचय। देखिए इसको जानना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहीं से बनेंगे और जो बनेंगे वो बता देते हैं। इनके पिता का नाम, यानी कि ये देखिए इस्लाम धर्म का प्रवर्तक आपसे पूछेगा तो पैगंबर मोहम्मद साहब थे। इनके पिता का नाम अब्दुल्ला था, इनकी माता का नाम अमीना था। ये क्वेश्चन पूछा हुआ कि पैगंबर मोहम्मद साहब के पिता का नाम क्या था, तो वो अब्दुल्ला था, उनकी माता का नाम अमीना था, ठीक है। दोनों बातें ध्यान में रखिएगा। इनका जन्म जो हुआ था वो कुरैश नामक कबीला में हुआ था। बचपन से ही माता पिता मतलब बचपन में ही इनके चले गए। उसके बाद अबू तालिब जो इनके चाचा थे उन्होंने इनका जो है ना लालन पालन करने का काम किया। बड़े होने पर ये क्या करते थे, चाचा के साथ ये व्यापार व्यवसाय जो उनके चाचा करते थे ना उसी में भाग लेने लगे, यानी कि उनको साथ देने लगे। और इसी क्रम में इनका एक मुलाकात एक महिला से होता है, खदीजा, जो कि पहले से ही विधवा रहती है, ठीक है। उसी से इनका मुलाकात होता है और उसी से ये बाद में शादी भी कर लेते हैं। तो इतनी बात आप ध्यान में रखिएगा कि इनकी पत्नी का नाम खदीजा था, अब्दुल्ला इनके पिता थे और अमीना जो इनकी माता थी, ठीक है। अबू तालिब इनके चाचा थे जिन्होंने इनका लालन पालन किया था। इतना चीज आपको ध्यान में रखना है, इसमें कुछ कंसेप्ट नहीं। अब देखिए कि इस्लाम धर्म का उद्देश्य क्या है, तो अब उसको देखिए। पैगंबर मोहम्मद साहब द्वारा इस्लाम धर्म की स्थापना का मुख्य उद्देश्य था सभी जनजातियों को, यानी कि वहां पे जो सभी लोग रह रहे थे ना अरब क्षेत्र में, उनको एक साथ मिला देना और उनके बीच में जो विभाजन है उसको खत्म करना, उनमें जो लड़ाई झगड़ा का प्रवृत्ति है उसको खत्म करके उनको एक साथ रखने का काम करना ही, इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इस धर्म का उदय हुआ। और इसको यानी कि एक सूत्र में बांधने के लिए, लोगों को एकजुट करने के लिए उन्होंने इस धर्म की स्थापना किया था। पहला उद्देश्य यही था। उसके बाद देखिए, इस्लाम धर्म के प्रचार प्रसार के क्रम में मोहम्मद साहब ने को लोगों का विरोध भी मिला। यानी कि देखिए, जब आप कोई चीज नया कीजिएगा तो लोग आपके विरोध में खड़ा हो जाएंगे। ठीक वैसे ही मोहम्मद साहब के साथ भी हुआ। जैसे ईसाई धर्म में आपको बताया था कि कैसे उनका विरोध हुआ और लोग उनके विरोध करने लगे, ठीक ऐसे ही मोहम्मद साहब के साथ भी हो गया कि इनका लोगों ने विरोध करना प्रारंभ कर दिया। अब लोग जब विरोध करेंगे तो ये क्या करेंगे, ये उठ के वहां से यानी कि मक्का से मदीना चल जाएंगे। ठीक है, मक्का जहाँ पे ये रहते थे वहीं से ये मदीना चल जाते हैं। और इसी घटना को क्या बोला जाता है, जो मदीना है ना वही होता है नबी का शहर कहलाता है। ठीक है, और ये कब जाते हैं, सोलह जुलाई छह सौ बाईस ईस्वी को मक्का से मदीना चल जाते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए इसी घटना को हजरत कहा जाता है, यानी मक्का से मदीना जो गए पैगंबर साहब, इसी को हजरत बोलते हैं। और छह सौ बाईस ईस्वी में ही हिजरी संवत की शुरुआत होती है। यानी कि देखिए मुस्लिम लोगों का जो संवत होता है ना, जैसे कि हम लोग विक्रम संवत को मानते हैं हिंदू वाले, तो मुस्लिम वाले हिजरी संवत को मानते हैं। ठीक है, तो उसमें रोजा का महीना होता है, ये सभी चीजें उसमें होती है जो कि आप जानते होंगे या नहीं जानते हैं तो जानना भी नहीं है, क्योंकि आपको जो जानना है वो चीज हम बताते जा रहे हैं। ठीक है, तो हिजरी संवत की शुरुआत हो गई यहीं से, जो मक्का से मदीना ये लोग चले गए। ठीक, उसके बाद देखिए क्या होता है कि उसके बाद ये देखिए इस्लाम धर्म जो है ना वो अवतारवाद, मूर्ति पूजा, जाति पाति, इस सब का विरोध करता है। यानी कि ये मूर्ति पूजा, इसमें देखिएगा कोई इस्लाम में आप देखिएगा कहीं पे भी आपको ये नहीं दिखेगा कि अल्लाह का कोई मूर्ति है या आकार है। ये लोग निराकार रूप से इसकी पूजा पाठ करते हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। ये कर्मकांड को मान्यता देते हैं और पुनर्जन्म के सिद्धांत को नहीं मानते हैं। यानी ये लोग पूजा पाठ में आप देखिएगा कर्मकांड को मानते हैं, लेकिन ये जो है पुनर्जन्म की जो व्याख्या की जाती है धर्म में वो नहीं मानते। ये नहीं बोलते हैं कि पुनर्जन्म होता है। ठीक है, मुस्लिम लोग जो है ना उनका यानी मुस्लिम धर्म को मानने वाले लोग, इस्लाम को मानने वाले लोग कुरान, हदीस, इज्मा, कयास में विश्वास रखते हैं। इसी को शरीयत बोला जाता है, जो कि मुस्लिम कानून होता है, न्याय इसी में दिया गया है न्याय के बारे में। ठीक है, तो कुरान को याद रखिएगा कि कुरान में ही इनके वचनों को यानी इनकी शिक्षाएं, उपदेश जो भी है उसको रखा गया है। ठीक है, अब देखिए अगले टॉपिक को समझते हुए चलिएगा आप कि इस्लाम जो है ना वो एकेश्वरवादी धर्म है, यानी कि एक ही ईश्वर को मानता है। किसको? तो अल्लाह को। इसके पांच स्तंभ हैं, वो कौन कौन है? कलमा, कलमा का मतलब था अल्लाह एवं उसके रसूल में विश्वास करना ही कलमा कहलाता है। नमाज, ये देखिए इस्लाम को मानने वाले जो लोग हैं वो नमाज अदा करते हैं, जो कि आप जानते होंगे कि नमाज में होता है प्रार्थना करना, ईश्वर की प्रार्थना करना ही नमाज कहलाता है। उसके बाद जकात होता है। जकात का मतलब होता है ना कि ये इस्लाम को मानने वाले प्रत्येक मुसलमान वो अपने पूरे संपत्ति का पच्चीसवां भाग या चालीसवां भाग, पच, माफ कीजिएगा दो दशमलव पांच परसेंट यानी कि अढ़ाई परसेंट या चालीस परसेंट अपने चालीसवां भाग अपने पूरे संपत्ति का, यानी मान लीजिए आपके पास एक रुपया है ना, तो उसका आप चालीसवां भाग दे दीजिए किसको, इस्लाम धर्म के प्रचार प्रसार के लिए, ठीक है। तो यही प्रत्येक मुसलमान को बोला गया है, ठीक है। उसके बाद क्या, रोजा का मतलब होता है व्रत, जो कि एक महीने तक ये लोग करते हैं इस्लाम को मानने वाले लोग। हज का मतलब होता है प्रत्येक मुसलमान को अपने जीवन काल में मक्का की और मदीना की यात्रा करनी चाहिए, यही बात हज का होता है, ठीक है। यानी कि जैसे हम लोग है ना अमरनाथ यात्रा या फिर जहीं भी आप जानते हैं हिंदू धर्म के लोग जाते हैं, ठीक वैसे ही मुस्लिम धर्म को मानने वाले लोगों को मक्का की यात्रा करनी चाहिए, यही होता है इसका मतलब। यही पांच इसके स्तंभ है, इसको ध्यान में रखेंगे आप। कुरान जो है मुसलमानों का ये पवित्र ग्रंथ है, इसको तो आपको बता ही दिए। उसके बाद देखिए मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद सबसे बड़ा प्रश्न ये उठने लगा ना कि उनके उत्तराधिकारी कौन होंगे। यानी कि देखिए एक समय के बाद यानी कि इनकी मृत्यु हो गई छह सौ बत्तीस ईस्वी के आसपास, तो इनकी जब मृत्यु हो जाती है ना तो उसके बाद क्या होता है ना कि ये सवाल उठने लगा ना कि किसको आखिर फिर अगला यानी कि ये इस्लाम धर्म के पैगंबर के रूप में चुना जाए। लेकिन पैगंबर मोहम्मद साहब ने पहले ही कह दिया था कि हम अंतिम पैगंबर हैं, हमारे बाद कोई और पैगंबर नहीं होंगे, यानी हमारे बाद जो भी होंगे वो खलीफा होंगे। तो इसी क्रम में आप देखिए चार खलीफा बनते हैं, कौन? अबू बक्र होते हैं, उमर है, उस्मान है, अली है। इन्हीं सभी खलीफाओं के समय में ये इस्लाम धर्म जो है इसका बहुत ज्यादा प्रचार प्रसार होता है। कहाँ कहाँ होता है तो उसको भी देख लीजिए। इसके समय में इराक है, सीरिया है, मिस्र है, भारत है और उत्तरी अफ्रीका के क्षेत्रों में इस धर्म का प्रचार प्रसार होने लगता है। यानी इस धर्म का प्रचार प्रसार यही जो अबू बक्र, उमर, उस्मान, अली, ये जो चार खलीफा थे इन्हीं के समय किया जाने लगा, ठीक है। और इन लोगों ने प्रचार प्रसार में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका भी अदा की। अब देखिए अंतिम चीजें जो है उसको अब एक बार देख लीजिए, रुकिए एक मिनट। वो ये है कि सबसे पहले अनुयायी कौन थे मोहम्मद साहब के, तो वो अबू बक्र थे, ठीक है। उसके बाद देखिए सबसे कम उम्र के अनुयायी उनके कौन थे पहले, वो अली थे, जो कि उनके दामाद भी थे, किनके, मोहम्मद साहब के। उसके बाद देखिए सबसे पहली महिला अनुयायी उन खदीजा थी, जो कि उनकी पत्नी थी, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा कि जो मोहम्मद साहब हैं उनके कौन कौन अनुयायी थे, सबसे ज्यादा उम्र का कौन था, तो अबू बक्र था, सबसे पहला भी था और सबसे ज्यादा उम्र का था। और सबसे कम उम्र का जो है वो था अली, जो कि उनका दामाद था, और खदीजा जो है उनकी पत्नी थी, जो कि उनकी सबसे पहले महिला जो अनुयायी यानी कि उनको मानने वाली हुई थी, ठीक है। तो इतना चीज आज के वीडियो में हमने करा दिया। देखिए वीडियो चालीस मिनट का हो चुका है, चालीस मिनट से ज्यादा का हो गया है। तो आज के वीडियो में हम लोग यहीं पे इसको एंड करते हैं, चूंकि देखिए चीजों को हम बहुत ज्यादा पढ़ा भी देंगे ना तो आप नहीं ध्यान में रख पाइएगा। तीस से पैंतीस और पैंतीस से चालीस मिनट का वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है और उसको ही कवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। इसमें तीन टॉपिक को करा दिए, अगले वीडियो में हम लोग एक टॉपिक जो इसका बचा है और उसके साथ पांचवा टॉपिक को भी शुरू कर देंगे, मेन उसका करा देंगे, ठीक है। तो इसके साथ ये पूरा यूनिट खत्म हो जाएगा, ठीक है। जो कि आपने कहा था कि सर पहले यूनिट फोर कराइए फिर फाइव, तो उसी तरह हम चल रहे हैं, फिर आपका टू और थ्री करा देंगे, वन तो करा ही दिए हैं, ठीक है। तो चलिए आज इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।